radha Krishna की कहानी के आज रात के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि साम यमुना माता को कृष्ण के खिलाफ भड़काता रहेगा, जहाँ पर यमुना माता भी अपने पानी के जल प्रभाव से इतना ज़्यादा परिस्थिति विकट कर देंगी कि श्री कृष्ण देख देख कर काफ़ी ज़्यादा चकित हो जाएँगे। उधर दिखाया जाएगा कि कृष्ण बलराम से कहेंगे कि ध्यान रखना, कोई भी अपने बुरे भाव से या फिर अपने हृदय में कोई भी ऐसी भावना ना लाए जिसका नारायण भी स्वयं पछतावा करने पर भी मदद ना कर पाए। उधर बलराम कहते हैं कि ठीक है कहना, तुम चिंता मत करो, तुम जाओ। श्री कृष्ण यहाँ रथ पर राधा को बिठा करके द्वारका से निकल जाते हैं। उधर लक्ष्मणा को इन्फॉर्मेशन जाती है कि लक्ष्मणा इन्फॉर्मेशन देती है जामवती को कि साम कहीं भी दिख नहीं रहा है और किसी को नहीं पता कि साम कहाँ है। साथ ही साथ वो श्री कृष्ण के द्वारका छोड़कर जाने की खबर भी देती है। जामवंती सुनते ही श्री कृष्ण के पास दौड़ी दौड़ी आती है और कहती है कि एक सेकेंड, आपने तो कहा था कि आप मेरे बेटे को वापस लाएंगे, मेरा बेटा कहाँ है? मुझे नहीं पता कि आप मेरे बेटे को कहाँ से लाएंगे, लेकिन मुझे मेरा पुत्र साम अपने पास चाहिए। कृष्ण कहते हैं कि मैं राधा के साथ जा रहा हूँ और जैसे ही श्री कृष्ण अपना रथ चलाने के लिए हाथ उठाते हैं, यहाँ पर जामवंती बार बार श्री कृष्ण को फोर्स करती है और कहती है कि आप प्लीज़ मेरे जो पुत्र है साम उसको ढूंढने की कोशिश करें, मुझे नहीं पता कि आप कहाँ से ढूंढ कर लाएंगे, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप मेरे पुत्र को मुझ तक पहुँचा दें। कृष्ण कहते हैं पूरा द्वारिका संकट में है, तुम्हें अपने पुत्र की पड़ी है, इतना भी क्या पुत्र मोह कि उसके आगे तुम्हें पूरे द्वारका की दिखाई ही नहीं दे रही है। मेरा कर्तव्य है द्वारकाधीश होने के नाते कि द्वारका को बचाना, इसलिए मैं पहले द्वारका को बचाऊंगा। जामवंती श्री कृष्ण को बार बार फोर्स करती है कि नहीं, द्वारका से पहले आप मेरे पुत्र को ढूंढिए। तो भी राधा कहती हैं कि कृष्ण तुम क्यों नहीं मान रहे हो जामवंती की बात, तुम क्यों नहीं साम की ढूंढने की बात मान रहे हो। कृष्ण कहते हैं अच्छा ठीक है। राधा कहती हैं कि देखो जैसे भी है साम तुम्हारा पुत्र है, ये उसकी माँ है और एक माँ अपने पुत्र के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंतित होती है और इसीलिए तुम्हें उसे ढूंढना ही होगा। यहाँ पर श्री कृष्ण को पहले से ही ज्ञात होता है कि साम आके कहाँ है और क्या कर रहा है। दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि Shani Dev अपनी जो मेडिटेशन होता है उससे भंग हो जाते हैं और उन्हें बहुत चिंता होती है अपनी बहन यमुनी का ये सारा रूप देखकर कि वो कैसे अपने श्री कृष्ण के विरह के रूप में अपने जल को बहुत ही तेज़ी से प्रवाह कर रही होती हैं। उधर यमुना अपने जल प्रवाह को और भी ज़्यादा बढ़ाती रहती हैं अपने हाथों से। साम कहता है कि देखिए आप ये सब कुछ बेकार कर रही हैं, इससे कृष्ण के खिलाफ कुछ भी नहीं होगा। अगर आप श्री कृष्ण को अपने पास तक बुलाना चाहती हैं तो आप अपने भ्राता Shani Dev को यहाँ बुलाइए, क्योंकि वही हैं जो श्री कृष्ण को साफ साफ यहाँ बुला सकते हैं। यमुना माता कहती हैं कि नहीं, मैं अपने भाई को ऐसे नहीं जगा सकती, श्री कृष्ण के आने से पहले अगर वो जाग गए तो बहुत ही बड़ा अनर्थ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर साम बार बार उन्हें प्रवोक करता रहता है और कहता है कि देखिए आप ये सब कुछ कर रही हैं, इससे समय और आपका शक्ति सब कुछ नष्ट हो रहा है, आप पूरी द्वारका को या पूरी वृंदावन को भी डुबा देंगे तो भी श्री कृष्ण नहीं आएंगे। उधर श्री कृष्ण अपना रथ बहुत तेज चलाते हैं। राधा कहती हैं कि आराम से कृष्ण, आराम से रथ चलाओ, इतनी जल्दी क्या है। कृष्ण कहते हैं कि कुछ बहुत ही भयंकर होने वाला है, बहुत ही बड़ा अनर्थ होने वाला है, इससे पहले हमें वृंदावन पहुंचना होगा। और वो रथ की गति और भी ज़्यादा तेज कर देते हैं। उधर साम बार बार यमुना माता को अपने पिता श्री कृष्ण के खिलाफ भड़काता रहेगा और कहेगा कि देखिए मेरे पिताश्री आपको प्यार अब नहीं करते। यमुना माता कहती हैं कि अच्छा अगर ऐसी बात है तो आज मैं अपने साथ साथ पूरी वृंदावन को ही डुबा दूंगी, फिर चाहे जो हो। साम कहता है कि नहीं, आप एक काम कीजिए, आप अपने भ्राता Shani Dev को बुलाइए, वही इस समस्या का निजात लाएंगे। उधर श्री कृष्ण अपना रथ रोकते हैं और देखते हैं कि हर जगह पानी ही पानी है और उनका रास्ता भी रुक जाता है। राधा कहती हैं कि अब क्या हुआ, अब हम रास्ता कहाँ से ढूंढेंगे। तो कृष्ण कहते हैं कि जो यमुना देवी हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं, हम वेट करेंगे और वो हमारा वेट काफ़ी दिनों से कर रही थी, लेकिन हमने उनकी जो बुलाने की बात है वो नहीं सुनी, इसलिए वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हैं। रास्ता राधा कहती हैं कि अच्छा तुम ऐसे अलग-अलग से बात क्यों कर रहे हो, तुम ठीक से बताओ आखिर क्या हुआ है। तब श्री कृष्ण अपनी बात को आगे करते हैं और बताते हैं कि यमुना का जो भाई है वो Shani Dev है और वो किसी भी तरह का प्रलय लाने के लिए कर सकते हैं और साम ही है जो कोशिश कर रहा है, उन्हें भड़का रहा है। यमुना भी अब मेरे खिलाफ है और साम Shani Dev को भी मेरे खिलाफ कर रहा है। साम उधर देखा जाएगा कि यमुना जी के भाई Shani Dev से मिलने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक होगा और वो कहेगा कि देखिए मैं आपको रोता हुआ नहीं देख सकता, आप प्लीज़ अपने भ्राता Shani Dev को बुलाइए। यमुना सारा पानी अपना वापस ले लेती हैं और कहती हैं कि हाँ तुम शायद सही कह रहे हो, श्री कृष्ण मुझे भूल चुके हैं, इसीलिए मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं अपना प्रेम किस तरीके से ख़त्म करूंगी, क्योंकि श्री कृष्ण को मैंने बेइंतहा प्रेम किया है। दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि श्री कृष्ण ने जैसे Shani Dev की इंसल्ट की थी, Shani Dev को वो याद आएगा और साम कहेगा कि हाँ आप सही कह रही हैं, अब आपको Shani Dev को बुलाना ही चाहिए। यमुना माता Shani Dev को बुलाएंगे और कहेंगी कि कृष्ण ने मेरा प्यार मुझे इग्नोर किया है और उन्होंने मेरी इंसल्ट भी की है, इसलिए भ्राता आप मुझे न्याय दिलाइए और आप मेरे पास आइए। Shani Dev अपना मेडिटेशन तोड़कर अपनी बहन के प्यार को इंसाफ दिलाने के लिए वहाँ पर आते हैं और Shani Dev बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं। जैसे ही Shani Dev उठकर आते हैं अपने ध्यान पे से, यहाँ हर तरफ आग लग जाती है। कृष्ण महादेव और सब लोग ये सब कुछ देखकर द्वारका में भी आग लग रही है, ये बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं। श्री कृष्ण और राधा भी बहुत ज़्यादा डरे होते हैं और राधा कहती है कि कृष्ण मुझे बहुत डर लग रहा है। उधर दिखाया जाएगा कि देवी गौरी महादेव से कहेंगी कि ये तो प्रलय का कोई साइन लगता है। महादेव कहेंगे कि Shani Dev जाग चुके हैं। यहाँ पर देवी कहती हैं कि Shani Dev तो आपके भक्त हैं ना, तो फिर वो कैसे पूरे संसार को, पूरी पृथ्वी को बर्बाद कर सकते हैं। महादेव कहते हैं कि Shani Dev मेरे भक्त तो हैं, लेकिन वो हमेशा इंसाफ के लिए ही खड़े होते हैं और अगर उन्होंने इंसाफ के लिए किसी का साथ देने की सोची है तो वो ऐसा कर कर ही रहेंगे। लेकिन इस बार उनकी किसी ने सुनी नहीं है और इस बार तो स्वयं नारायण भी कृष्ण जो हैं अपने कर्म से पीछे नहीं हट सकते। देवी गौरी कहती हैं कि क्या ये तो बहुत ज़्यादा चिंता की बात है। तो महादेव कहते हैं कि हाँ, सिर्फ फ्यूचर ही बता सकता है, यानी कि सिर्फ भविष्य ही बता सकता है कि आगे क्या होगा। और दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि Shani Dev चल कर आएंगे अपनी गुफा से, जहाँ पर वो मेडिटेशन कर रहे होते हैं। और दूसरी तरफ श्री कृष्ण राधा को बताएंगे कि Shani Dev अब तक छुपे हुए थे, लेकिन अब वो बाहर आ गए हैं और अब होगा महा
अनर्थ। और यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा ये तो दिखाएंगे आपको हम अगली रिपोर्ट में।